अब आप आटे की लोई से सिर्फ रोटी ही नहीं बनाएंगे, ऐसी एक रेसिपी आप बनाएंगे ना जिसे कि बस बनाते ही घर में चट हो जाएगा। तो कभी-कभी हमारे घर में आटा बच जाता है ना गूँथा हुआ, तो आप उससे भी इसे बना सकते हैं। और अगर ऐसा लगता है कि भाई गूँथे हुए आटे की क्या ज़रूरत है, तो आटा गूँथ कर भी बना सकते हैं। मैंने तो मेरे पास बचा हुआ था उसी का बनाया है, लेकिन आप बचने का इंतज़ार बिल्कुल मत कीजिएगा। आप इसे फटाफट से गूँथ करके और लोई बनाइएगा और लोई से आप ये रेसिपी बना लीजिएगा, क्योंकि अब आपको ना इस रेसिपी के लिए रोटी बेलने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये इतनी जल्दी और फटाफट बन जाएगा ना, और बना करके आप अपने बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में और आप इस तरह अपने घर में नाश्ते में इसे सर्व कर सकते हैं। तो मेरे पास ये देखिए इतना सा आटा बचा हुआ है, मैं इसे एक बार अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। तो इसमें लगता है कि शायद तीन लोई बन जाएगी। तो मैं इसके चलिए लोइयाँ बना लेती हूँ। और वही रेगुलर जिस तरह रोटी का आटा होता है ना, ये वही है, रोटी का आटा ही बचा हुआ है। इसमें थोड़ा सा नमक है, पहले से नमक डाल करके गूँथा हुआ है ये। अगर आप वैसे गूँथ रहे हैं ना तो थोड़ा सा आप नमक इसमें डालकर फिर इस, इसका आटा लगाइए। और इस तरह मैंने देखिए तीन लोइयाँ बड़ी-बड़ी इसकी बना ली है। और बस इन तीन लोइयों से हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो जाएगा। हाथों से इस पे थोड़ा सा इस तरह इसको चपटा कर लेंगे, थोड़ा सा ना हाथों पे ही फैला लेंगे। चकले बेलन वगैरह किसी चीज़ की हमको ज़रूरत नहीं है और रोटी भी इसका आपको नहीं बेलना है। तो इस तरह चलिए मैंने इसे सारी रोटियों को, सारे लोइयों को चपटा कर लिया है और करके ना इसके ऊपर थोड़ा सा मैं तेल से इसे ग्रीस कर लेती हूँ। अब ये क्यों किया है ये मैं आपको आगे बताती हूँ कि इस पे ऑयल लगा लेंगे तो इससे क्या फ़ायदा है। और यहाँ मैंने एक कढ़ाई में पानी रखा है उबलने के लिए, तो दो गिलास पानी है। पानी को उबाल पे आने दिया है, उबा, उबल गया है, ढक करके मैंने रख दिया था ताकि जल्दी से ये उबाल पे आ जाए। तो उबाल पे आ गया है और अब मैंने इसमें अपनी लोइयों को डाल दिया है। तो मैंने तेल ग्रीस इसलिए किया था ताकि ये ना चिपकेगा नहीं आपस में, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा-थोड़ा तेल लगा दिया था। और अब इसे उबाल पे आने देते हैं। तो थोड़ा सा ना चम्मच से अलग-अलग कर लेती हूँ मैं। और अब देखिए अच्छे से उबाल पे आ गया है। तो थोड़ा-थोड़ा इसे पलट दीजिए बीच-बीच में।
और यहाँ पे ये देखिए ऊपर की तरफ आ गया है ना। जैसे ही आपकी लोई ऊपर की तरफ आ जाए तो आप समझ लीजिए कि आपकी लोई पक गई है। तो इसे थोड़ा सा एक बार और पलट लेते हैं ताकि कहीं कोई कच्चा रहने का कोई गुंजाइश न रहे। तो हमारी ये देखिए बिल्कुल ऊपर की तरफ आ गया है, इसका मतलब है कि हमारी लोई एकदम पक करके तैयार है। जब पहले के टाइम में बुखार लगता था ना, तो माँ आटे को गूँथ करके उसे उबाल करके और रोटियाँ बना करके देती थी। उबाल करके उसे फिर हाथों से तोड़ेंगी, तोड़ कर फिर गूँथेंगी, फिर उसकी वो रोटियाँ बना करके दिया करती थी। तो हम पूछते थे कि माँ इससे क्या होता है, तो वो कहती थी कि इस तरह बनाने से ना ये ज़्यादा सुपाच्य हो जाता है, क्योंकि फीवर में डाइजेशन कमज़ोर हो जाता है, तो इसलिए इस तरह रोटियाँ बना करके हमें दी जाती थी। तो अब मैंने इसमें ठंडा पानी डाल लिया है और ठंडा पानी डाल करके इसे निकाल लिया है। तो ये ट्रिक मुझे वहीं से मिली कि अगर इसे उबाल लिया जाए और उबाल करके इससे कुछ बनाया जाए तो ये हेल्दी भी हो जाएगा, काफ़ी बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी, यानी कि सुपाच्य हो जाएगा। और क्योंकि ना उबाला है तो ये हाथों पे बहुत फिसल रहा है, तो अब इसे हैंडल करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। तो मैंने हाथों में ना थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिया है। यहाँ लोई ठंडे पानी में डाल देने से ठंडी हो गई है, क्योंकि एकदम गरम-गरम था ये, और अब हाथों में उठाने लायक हो गया है। तो हाथों में थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिया है ताकि ये फिसले नहीं। और अब देखिए इस तरह काट करके मैं इसे pasta का, ये देखिए pasta जैसा इसे बना लेती हूँ। तो हम रेडीमेड pasta सूजी का या फिर मैदा का ले आते हैं ना, उससे ज़्यादा वो तो थोड़ा अनहेल्दी होता है, कभी-कभी ही बच्चों को देना चाहिए, लेकिन इसे आप चाहें तो जब मर्ज़ी आए तब दे सकते हैं आप। ये अनहेल्दी बिल्कुल नहीं है, ये हेल्दी है बच्चों के लिए और बहुत जल्दी डाइजेस्ट भी हो जाता है ये। तो इस तरह हम इसे काट काट करके ना pasta जैसा इसे बना लेते हैं। अगर आप छोटा-छोटा कर देंगे ना तो यही pasta माइक्रोनी इस तरह ही बोल करके आप अपने बच्चों को इसे खिला सकते हैं। और ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह कट गया है, बिल्कुल अच्छी तरह पक गया है ये, जैसे कि आप देख सकते हैं ना एक दूसरे में ये बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। तो इसी तरह मैं अपने सारे लोइयों को काट लेती हूँ और आप चाहें तो ज़्यादा और पतला काट सकते हैं।
तो ये देखिए, बहुत फटाफट से दो तीन बच्चों को बैठा दीजिए और इसे काट लीजिए। तो मैंने अपने सारे लोइयों को इस तरह काट लिया है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं इसका एकदम देसी स्टाइल में pasta, जिसमें कि हम एकदम देसी देसी चीज़ें ही डालेंगे और एकदम आसान तरीके से इसको बनाएँगे। तो यहाँ डाल लिया है मैंने कढ़ाई में दो चम्मच तेल और एक प्याज काटा है लंबे लंबे और एक गाजर काटा है, वो भी इस तरह लंबा लंबा काट लिया है। और सब्जियाँ आप इसमें जो चाहे डाल सकते हैं। और दो दो हरी मिर्च डाल ली है, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च अवॉइड कर दीजिए, मिर्च कम डालिए। और एक टुकड़ा मैंने शिमला मिर्च का काटा है, थोड़ा सा बंद गोभी यानी कि पत्ता गोभी काट लिया है मैंने। और हल्का सा इसे सौटे कर लेते हैं, हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है इसको, क्योंकि ये सारी ऐसी सब्जियाँ हैं कि इन्हें बहुत ज़्यादा आपको पकाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ती है। तो हल्का हल्का सा हम इन्हें एक से डेढ़ मिनट के लिए थोड़ा सा सौटे कर लेते हैं इसको, यानी कि हल्का सा इन्हें भून लेते हैं अपने तेल में। तो सब्जियाँ भी हमारी हो गई है। सब्जियों में थोड़ा सा क्रंच रहता है ना, तो ज़्यादा अच्छा लगता है इस तरह की सब्जियों में। और अब इसमें डाल लेती हूँ एक टमाटर छोटा। तो टमाटर को मैंने बाद में डाला है क्योंकि इन सब्जियों के साथ डालने पर ना फिर टमाटर हमारा थोड़ा मैसी हो जाएगा। तो टमाटर को भी डाल करके मैंने बस कुछ सेकंड्स के लिए ही मैंने इसे चला लिया है। और अब देखिए हो गया है ये बिल्कुल। तो अब इसमें चलिए डाल लेते हैं। तो मैंने इसमें डाला है पिज़्ज़ा pasta सॉस। तो ये pasta बना रहे हैं तो हम थोड़ा सा pasta सॉस थोड़ा सा तो डाल ही सकते हैं। और अगर नहीं डालना चाहते हैं, आप नहीं हैं पास में, तो आप सिंपल मसाले से बना सकते हैं इसको, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होगा। थोड़ी सी हल्दी डाल ली है मैंने कलर के लिए, थोड़ी सी लाल मिर्च डाल ली है क्योंकि थोड़ा ये चटपटा हो जाएगा। और पिज़्ज़ा pasta सॉस में भी थोड़ा सा मिर्च होता है, लहसुन अदरक ये सारी चीज़ें होती है, तो इससे काफ़ी चटपटा हो जाएगा। और थोड़ी सी काली मिर्च डाल ली है। अगर आप पिज़्ज़ा pasta सॉस नहीं डाल रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लीजिए और इसे मसाले के साथ में थोड़ा सा भून लेते हैं। और अब जो हमने अपना काट रखा है ना लोई का, उसे डाल लेते हैं और इसे भी अच्छी तरह अब इसके साथ में पका लेते हैं। तो इसके साथ में एक से डेढ़ मिनट हमें इसे पकाना है। अब हल्का सा नमक डाल लेते हैं, क्योंकि देखिए हमने आटे में भी नमक डाल रखा है थोड़ा सा, और फिर जो सॉस डाला है ना, pasta सॉस, उसमें भी थोड़ा सा नमक है, तो इसलिए नमक थोड़ा कम ही डालिएगा। और अब इसे अच्छी तरह पका लेते हैं। तो ये हमारा अच्छी तरह सारी चीज़ें मिक्स हो गई है और ये पक गया है। देख रहे हैं बिल्कुल एक एक ना छुट्टा छुट्टा सा एकदम अलग अलग है। जिस तरह हम pasta बनाते हैं ना, तो हम उसे उसमें तेल डालते हैं उबालने के लिए, फिर उसे ठंडे पानी से फटाफट से धोते हैं ताकि वो चिपकेगा नहीं। तो ये देखिए उसी तरह ना हमारा एक एक इसमें जो पीस है ना वो बिल्कुल अलग अलग है, एक भी चिपका नहीं है। और ये हमारा बन करके बस तैयार हो गया है। तो चलाते हुए इसे अच्छी तरह इसके साथ में मिक्स कर लीजिए, पका लीजिए, ताकि सारी चीज़ें अच्छे से इस पर कोट हो जाए। तो अब ये अच्छी तरह हो गया है। तो चलिए इसे अब सर्व कर लेते हैं। तो अब मैंने ले लिया है इसे सर्विंग प्लेट में, और इसे देखते ही आपके बच्चे इस रेसिपी पे टूट पड़ेंगे। वो बिल्कुल नहीं समझ पाएंगे कि आपने इसे आटे से बनाया है। तो आपको कैसी लगी मेरी ये रेसिपी? अगर आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे फ्रेंड्स पहली बार आए हैं ना, तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये देखिए यहाँ पे ना एक एक बिल्कुल पीस छुट्टा छुट्टा है, एकदम अलग अलग है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको अच्छी ना लगी हो तो आप डिसलाइक कीजिएगा और रीज़न बताइएगा कि क्यों आपने डिसलाइक किया इसे। तो चलिए मैं तो चलती हूँ, फिर मिलेंगे अगली रेसिपी में। तब तक के लिए take care and bye bye.